नमस्कार साथियों, मैं आर के मिश्रा engineers adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। अगर आपको मेरी ऑडियो और वीडियो प्रॉपर तरीके से आ रही है तो एक बार बताइएगा। बहुत ही जबरदस्त सेशन आज का है। SSC JE 2023 को टारगेट करते हुए टॉप फाइव कॉन्सेप्ट का प्रॉपर एक्सप्लेनेशन मिलेगा, जहां से पांच मार्क्स फिक्स हैं। और मैंने इस आज ये कहा है कि आज मतलब किसी भी एग्जामिनेशन में जा रहे हैं, आपकी ब्रांच चाहे जो हो, चाहे सिविल हो चाहे मैकेनिकल, इस पांच कॉन्सेप्ट को जरूर समझ लेना और करके ही जाना, और आपके पांच नंबर कहीं नहीं गया। तो गाइज अगर आप SSC JE 2023 को टारगेट कर रहे हैं और चाहे आप जेके एसएसबी को टारगेट कर रहे हैं, मैं अपने वॉरियर्स परिवार से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आज का कॉन्सेप्ट जरूर कर लेना यार। एक बार सभी इंजीनियर्स सेशंस को शेयर कर दो और अपने दोस्तों तक, और मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों को मेरी आवाज़ ऑडियो वीडियो आ रहा होगा। तो फटाफट जब बात हो कंसेप्ट सीखने की तो आपको कभी भी लापरवाही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि देखो यार एक्चुअल में क्या होता है ना कि आज के दौर में लोग क्वेश्चंस के पीछे भाग रहे हैं, मैं आपको कॉन्सेप्ट के पीछे भगा रहा हूं, क्योंकि एक बार अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया ना तो आप वो हर चीज कर लोगे। एक कॉन्सेप्ट से सौ क्वेश्चंस आपका क्लियर हो सकता है, सौ क्वेश्चंस आप बना सकते हैं। इसलिए मैं आप लोगों से कहता हूं कि प्लीज यार भागो तो कॉन्सेप्ट के पीछे भागो। तो कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं आपके एग्जामिनेशंस में, आ, कौन से ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो सब कॉन्सेप्ट को मैं पढ़ाता हूं और आप लोगों को मोस्ट रिपीटेड आपको पूछे जाते हैं। तो मेरे साथ यहाँ पे कौन कौन जुड़ चुका है फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और यार आप लोगों को सेशंस अच्छा लगता है तो सेशंस को लाइक भी किया करो, और मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप सब लोग पार्टिसिपेट भी किया करो। सैटरडे को हमेशा मैं स्पेशल सेशन लेकर के आता हूँ इसी वजह से, ताकि स्टूडेंट्स को मैक्सिमम कितना बेनिफिट दे सकूं। तो आ जाओ सब लोग, बहुत मज़ेदार सेशन आज का होने वाला है। तो आइए let's do the big things with you guys. तो कौन कौन आ चुका है यहाँ पे फटाफट बताइएगा दोस्तों, जल्दी से मेरे को बताइएगा। सूरज आ चुके हैं, बाकी लोग भी आ जाएं यार quickly. Good evening sir, UP, हाँ यार किसका गया कट ऑफ, वो मैं एक बार अभी अभी मुझे पता चला है, जस्ट वन मिनट एगो हमें पता चला कि UP PSC UP triple C JE 2016 का रिजल्ट आ गया। तो कट ऑफ के बारे में हम आप लोगों से ज़रूर अपडेट कर देंगे। पहले एक बार फट सभी लोग सेशंस को शेयर कर दो, आ जाओ, फिर उसके बाद सेशंस की शुरुआत करते हैं ज़बरदस्त तरीके से। और बाकी तो आप लोगों को पता है जेके एस एस बी JE के भी बैचेस चल रहे हैं, सिविल का टू पॉइंट जीरो बैच, मैकेनिकल का भी बैच चल रहा है, और यहाँ पे मैकेनिकल और सिविल का सिलेक्शन बैच चल रहा है थ्री पॉइंट जीरो, सोलह तारीख से अभी भी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है। तो आप लोगों में से अगर कोई बच्चा चाहता है कि ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम से जुड़ना, अफोर्डेबल एजुकेशन के साथ जुड़ना, क्वालिटी एजुकेशन के साथ जुड़ना, और आप फर्स्ट अटेम्प्ट में SSC JE जैसा एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं तो आप इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में या आपको कमेंट सेक्शन में प्रॉपर लिंक है, वहां से आप डायरेक्ट जा सकते हैं। ज्वाइन करते समय आपको 78% तक ऑफ मिलेगा, मैं आपको बता रहा हूं, दिस इज द बिगेस्ट। तो गाइज अब आप लोग बताइएगा, सेशंस की शुरुआत कर दें, फटाफट बताइएगा, सेशंस की शुरुआत कर दें मेरे प्यारे बच्चे, एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, सेशंस की शुरुआत कर देते हैं। बाकी ये बैचेस भी हैं, आप देख सकते हैं। और महापैक में भी इनरोल करते हैं तो सिविल मैकेनिकल के महापैक में 78% का डिस्काउंट, अड़तीस सौ रुपये का आपको महापैक अगर आप पे करते हैं 12 महीने के लिए मिल जाएगा, जिसमें सारे एग्जामिनेशंस की live classes, test series, mock video solution, revision batches. और मुझे पता है कि आप लोग जरूर इसको ज्वाइन करोगे। महापैक ही एक बेस्ट सोल्यूशन है, रिकमेंडेड होता है, ऑलवेज मैं इसी को रिकमेंड करता हूं कि ज्वाइन करना है। तो आज की सेशंस की शुरुआत किया जाए, फटाफट बताइएगा। सिविल के लोग सिविल का महापैक ज्वाइन कर रहे हैं, मैकेनिकल के लोग मैकेनिकल का महापैक कर, कर रहे हैं, बेस्ट होगा, मैं आपको बता रहा हूं। शुरू किया जाए आज के सेशंस को, फटाफट बताइएगा यार। सर बाकी एमओएस और साइंस की गुड इवनिंग बेटा, सब लोग आ जाओ, फिर उसके बाद सेशंस की शुरुआत करते हैं। बहुत ही क्वालिटी और जबरदस्त आज का सेशन होने वाला है यार। पांच ऐसे कंसेप्ट धांसू तरीके से हम समझेंगे और आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते हो ना तो लिटरली मैं आपको बताऊं बहुत फायदा होने वाला है। आपको ये वीडियो सेव करके रखना, जब किसी एग्जाम में जाओगे तो पता चलेगा आरके सर का एक एक कॉन्सेप्ट एग्जामिनेशन में लड़ा है, एक एक कॉन्सेप्ट लड़ेगा, मैं आप लोगों को गारंटेड बता रहा हूं। नहीं आया तो पढ़ाना छोड़ दूंगा यार, ये मेरी गारंटी है कि नहीं आया तो पढ़ाना छोड़ दूंगा। इसलिए इस सेशंस को आप लोग देख के सेव कर लो डिफरेंट एग्जामिनेशंस के लिए। तो आओ फटाफट यार आप लोग पार्टिसिपेट करना शुरू कर दो, समय तो काफी हो चुका है। गुड इवनिंग सुनील बेटा, A K Patel, Vikram, S M creations, Muskan Raj, Suresh and Krishan. आ जाएगा, बहुत जल्दी आ जाएगा सुरेश बेटा, बहुत जल्दी आ जाएगा, बहुत जल्दी आपका रिजल्ट आ जाएगा, परेशान मत होइएगा। चलिए पहला कॉन्सेप्ट आप लोगों को देखते हैं दोस्तों। पहला जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों, classification concept of non Newtonian fluid. मैंने हमेशा एक एग्जाम में इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चंस देखा है यार, इस कॉन्सेप्ट से मैंने हमेशा क्वेश्चंस देखा है यार। तो मैं आपको बता दूं कि जो फ्लूइड हमारे न्यूटन्स के लॉ ऑफ विस्कोसिटी को ओबे नहीं करते हैं उसको हम नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड बोलते हैं। लाइक न्यूटन्स के लॉ ऑफ विस्कोसिटी में टाउ हमारा du by dy के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और यहां पे प्रोपोर्शनलिटी हटाते हैं तो कांस्टेंट लगाते हैं। तो जो इस नियम को पालन नहीं करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड बोलते हैं। नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड की जो स्टडी होती है वो ऑलवेज याद रखिएगा, नॉन न्यूटनियन फ्लूइड की जो स्टडी होती है ऑलवेज याद रखिएगा उसको हम रियोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रियोलॉजी बोलते हैं। नॉन न्यूटनियन फ्लूइड की जो स्टडी होती है उसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों? रियोलॉजी बोलते हैं। ये एग्जामिनेशंस में अक्सर करके पूछा जाता है। फिर आपसे पूछा जाए कि नॉन न्यूटनियन फ्लूइड का हमारा जनरल इक्वेशंस क्या होता है, तो आप ऑलवेज याद रखिएगा दोस्तों tau is equal to, tau is equal to याद रखिएगा tau naught plus mu d u by d y के पावर एन। ये हमारा नॉन न्यूटनियन फ्लूइड का हमारा जनरल इक्वेशन है दोस्तों। This is the general equations for non Newtonian fluid. यहां पे टाउ not क्या है दोस्तों? इनिशियल शियर स्ट्रेस है। ध्यान दीजिएगा, इनिशियल शियर स्ट्रेस। इस कॉन्सेप्ट के बारे में आज पूरे लेक्चर में हम पांच कॉन्सेप्ट पढ़ाएंगे। सब लोग रेडी हो ना पढ़ने के लिए? फटाफट मुझे बताओ यार, पांच ऐसे concept initial shear stress, initial shear stress, और एन हमारा विस्कोसिटी इंडेक्स है। एन को हम क्या बोलते हैं दोस्तों? Viscosity index. बाकी वेलोसिटी इंडेक्स, विस्कोसिटी इंडेक्स, बाकी साइन हमारे एज यूजुअल है, बाकी हमारे साइन हमारे एज यूजुअल है दोस्तों। D U by D Y velocity gradient है, टाउ हमारा शियर स्ट्रेस है। इनिशियल शियर स्ट्रेस को आप ऐसे समझ सकते हैं दोस्तों कि जैसे कोई भी फ्लूइड होता है किसी कंटेनर में ऐसे रख देते हैं तो कभी-कभी इसके टैप को ओपन करते हैं ना तो ये फ्लो नहीं करता है। इसके पार्टिकल्स के बीच में इनिशियली कुछ हमारा स्ट्रेस होता है जिसकी वजह से जब तक हम एक निश्चित अमाउंट ऑफ फोर्स नहीं लगाते हैं ना तब तक आपका इसमें फ्लो नहीं होता है। जैसे बेस्ट एग्जांपल मैं अगर आपको बोलूं टूथपेस्ट में, टूथपेस्ट को जब आप ओपन करते हैं ना गिराने के लिए, कैप को ओपन करके टूथपेस्ट को ना जब तक एक दबाओगे नहीं ना तब तक वो गिरना नहीं शुरू होगा। इसका मतलब क्या हो गया कि टूथपेस्ट की पार्टिकल्स के अंदर हमारा इनिशियल शियर स्ट्रेस होता है, होता है मेरे प्यारे बच्चे, टूथपेस्ट के पार्टिकल के अंदर। तो ये चीज याद रखिएगा दोस्तों। सर मुझे बैच लेना था, पंकज ले लो बेटा। आपको अगर बैच से संबंधित किसी भी तरह के डाउट है बेटा आप तुरंत मेरे को मेल कर देना या कमेंट सेक्शन में है आप राहुल डॉट मिश्रा, किसी को भी बच्चे को राहुल डॉट मिश्रा, मैं ज्यादा बैचेस के बारे में वहीं पे बात कर दूंगा क्योंकि अभी मेरा मेन फोकस है दोस्त कि आपको बेहतर कॉन्सेप्ट डील करूं दोस्तों। तो आप सब लोग बताओ, जैसे अब एक बात बताना, जैसे इसी कंटेनर के अंदर वाटर हो तो अगर एच टू ओ है तो अगर आप कैप को ओपन करोगे तो पानी तुरंत गिरना शुरू हो जाएगा कि नहीं बताना। अगर इसमें एच टू ओ होगा तो पानी हमारा गिरना शुरू हो जाएगा कि नहीं? आप लोग बताइएगा दोस्तों, फटाफट बताइएगा, क्योंकि वाटर के पार्टिकल्स के अंदर इनिशियल शियर स्ट्रेस की वैल्यू कितनी होती है? जीरो होती है। वाटर पार्टिकल के अंदर इनिशियल शियर स्ट्रेस की वैल्यू कितनी होती है दोस्तों? जीरो होती है। जबकि टूथपेस्ट के पास हमारा इनिशियल शियर स्ट्रेस हमारा जीरो नहीं होता है। तो कुछ ऐसे भी फ्लूइड होते हैं जिनके पास इनिशियल शियर स्ट्रेस होता है और कुछ ऐसे होते हैं जिनके पास नहीं होता है दोस्तों।
चलो कोई बात नहीं, कर दूंगा बेटा। हाँ अंकित बेटा डेफिनेटली आते हैं, डेफिनेटली आते हैं। तो दोस्तों यहां पे एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है दोस्तों, इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है मेरे प्यारे बच्चे, इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि इसमें अगर हम एन की वैल्यू को, जैसे ये हमारा न्यूटोनियन फ्लूइड होता है, ये हमारा न्यूटोनियन फ्लूइड होता है, इसमें एन की वैल्यू वन होता है और टाउ not की वैल्यू जीरो होता है। आप मुझे बताइएगा इसमें अगर एन की वैल्यू वन रख दूं और टाउ not की वैल्यू जीरो रख दूंगा तो क्या हमारा यही इक्वेशंस रिड्यूस होकर के न्यूटोनियन वाला बन जाएगा कि नहीं, आप लोग बताइएगा। अगर मैं इसमें एन की वैल्यू वन रख दूं और टाउ not की वैल्यू जीरो रख दूं तो क्या आपका फ्लूइड हमारा न्यूटोनियन हो जाएगा कि नहीं? वॉरियर्स मुझे ये बताइएगा, बस सब लोग बताओ यार। तो कभी-कभी एग्जामिनेशंस में यह पूछा जाता है कि न्यूटोनियन फ्लूइड के लिए विस्कोसिटी इंडेक्स और इनिशियल शियर स्ट्रेस की वैल्यू कितनी होती है। तो आप बोलोगे सर विस्कोसिटी इंडेक्स हमारा वन होता है, इनिशियल शियर स्ट्रेस की वैल्यू जीरो होती है और शियर स्ट्रेस का वेलोसिटी ग्रेडियंट के साथ डायरेक्टली संबंध होता है, जहां पे tau is equal to mu du by dy, जो कि न्यूटन्स के लॉ ऑफ विस्कोसिटी को ओबे करते हैं, उस फ्लूइड को हम न्यूटोनियन बोलते हैं। नॉन न्यूटोनियन किसको बोलते हैं? जो हमारा न्यूटन्स के लॉ ऑफ विस्कोसिटी को ओबे नहीं करते हैं। नॉन न्यूटोनियन की जो स्टडी होती है दोस्तों उसको हम रियोलॉजी बोलते हैं, जिसका हमारा जनरल इक्वेशंस ये होता है। बस इतनी बात मुझे बताइएगा दोस्तों, सारे इंजीनियर्स मुझे बताइएगा सो that मैं आगे की तरफ बढ़ूं। और आज एक जबरदस्त कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को यहां पे देने वाला था। तो गाइज मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि फटाफट सेशंस को शेयर कर दो, जल्दी से सभी लोग लाइव आ जाओ यार। सैटरडे की स्पेशल सेशन को कॉन्सेप्ट वाले आप लोग जरूर अटेंड किया करो दोस्तों। इसमें मेरे प्यारे बच्चे एक ग्राफ होता है, अक्सर करके उस ग्राफ से क्वेश्चंस आ ही जाता है, ग्राफ से क्वेश्चंस आ ही जाता है दोस्तों। ये आपको ग्राफ होता है जिसमें हमारा एक ग्राफ ये देखिएगा, एक ग्राफ ये होता है बेसिकली, जैसे कि यहां पे शियर स्ट्रेस होता है और यहां पे वेलोसिटी ग्रेडियंट होता है। देखो वाई यहां पे वेलोसिटी ग्रेडियंट भी होता है या रेट ऑफ एंगुलर डिफॉर्मेशन होगा। देखो मेरे प्यारे बच्चे ये वाला जो है हमारा ग्राफ बेसिकली न्यूटोनियन फ्लूइड के लिए होता है, ये हमारा न्यूटोनियन फ्लूइड के लिए होता है, जिसके लिए हमारा आपको ऑलरेडी पता है बेटा एन की वैल्यू वन होती है और विस्कोसिटी हमारी कांस्टेंट होती है और हमारा टाउ not की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। देखो नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड हमारे दो तरह के होते हैं, एक हमारा टाइम डिपेंडेंट होता है। तो टाइम डिपेंडेंट में हमारे बेसिकली एक हमारा थिक्सोट्रॉपिक आता है दोस्तों, कौन सा जरा बताइएगा, थिक्सोट्रॉपिक। तो थिक्सोट्रॉपिक में क्या होता है दोस्तों कि अब देखो जो जिस फ्लूइड की शुरुआत, जिसके कर्व की शुरुआत यहां से हो जाए, उसमें हमारा इनिशियल शियर स्ट्रेस आएगा। तो यहां पे मेरे प्यारे बच्चे एन की वैल्यू एक से कम होगी और विस्कोसिटी हमारी डिक्रीज होगी, और ये विस्कोसिटी डिक्रीज होगी टाइम के सापेक्ष में दोस्तों।
ऐसा कोई जरूरी नहीं है सुरेश बेटा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है बेटा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। तो थिक्सोट्रॉपिक का जो बेस्ट एग्जांपल होता है बेटा टूथपेस्ट होता है, टूथपेस्ट होता है, टूथपेस्ट होता है दोस्तों। So I am very sorry, lipstick होता है दोस्तों, लिपस्टिक होता है। क्या होता है बेटा? लिपस्टिक इसका बेस्ट एग्जांपल है। लिपस्टिक और वैसलीन इसका बेस्ट एग्जांपल है। कॉस्मेटिक के सामान जो होते हैं इसके हमारे बेस्ट एग्जांपल होते हैं दोस्तों। और ये हमारा शियर थिनिंग होता है। जब हमारी विस्कोसिटी डिक्रीज होगी तो ये हमारा शियर थिनिंग होगा दोस्तों। क्या होगा मेरे प्यारे बच्चे? शियर थिनिंग होगा। नेक्स्ट मेरे प्यारे बच्चे यहां पे आपको समझना है, नेक्स्ट यहां पे एक हमारा इसी में टाइम डिपेंडेंट में ही रियोपैक्टिक होता है। तो रियोपैक्टिक में क्या होता है मेरे प्यारे बच्चे, एन की वैल्यू एक से ज्यादा होती है और यहां पे विस्कोसिटी समय के सापेक्ष में बढ़ती है। बेस्ट एग्जाम्पल हमारा देखो, मैं आपको बता देता हूं, पीओपी। आप मुझे बताइएगा आपने पीओपी में क्या पाया है? पीओपी हो गया, कॉस्मेटिक सामान जैसे कि मुल्तानी मिट्टी हो गया, इन सब में क्या होता है, समय के सापेक्ष में इनकी विस्कोसिटी क्या होती है, बढ़ती है। और ये दोनों ही फ्लूइड हमारे, देखिएगा ध्यान दीजिएगा, ये दोनों ही हमारे टाइम डिपेंडेंट में आते हैं। दोनों ही हमारे किस में आते हैं बेटा, टाइम डिपेंडेंट में। और टाइम डिपेंडेंट में शुरुआत हमारा इनिशियल शियर स्ट्रेस से होती है। कोई आईटीआई कोई जरूरी नहीं है दोस्तों, आरआरबी एएलपी के लिए कोई जरूरी नहीं है कि आईटीआई आपको होना चाहिए। और यहां पे विस्कोसिटी बढ़ती है, इसीलिए हमारा इसको शियर थिकनिंग बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चे? शियर थिकनिंग बोलते हैं। फिर उसके बाद एक हमारा यहीं पे होता है बिंगम प्लास्टिक दोस्तों। बिंगम प्लास्टिक में मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, बिंगम प्लास्टिक में क्या होता है, बिंगम में क्या होता है मेरे प्यारे बच्चे, एन की वैल्यू एग्जैक्ट वन होती है और विस्कोसिटी कांस्टेंट होती है। लेकिन एक बात बताइएगा, एन की वैल्यू वन और विस्कोसिटी कांस्टेंट, तो फिर ये न्यूटोनियन क्यों नहीं है दोस्तों? हो जाएगा बेटा, दोबारा ट्राई करो, हो जाएगा। तो फिर ये न्यूटोनियन क्यों नहीं है, हम सब लोग ये जानना चाहते हैं दोस्तों। गुड इवनिंग बेटा। बेटा बिंगम प्लास्टिक है तो ये न्यूटोनियन क्यों नहीं है बेटा? तो इसका कारण यह है कि इसकी शुरुआत हमारी ओरिजिन से नहीं है दोस्तों, ये हमारी शुरुआत ओरिजिन से नहीं है। बिंगम प्लास्टिक का बेस्ट एग्जांपल मेरे प्यारे बच्चे टूथपेस्ट है। क्या है मेरे प्यारे बच्चे? टूथपेस्ट है। फिर हमारा एक होता है टाइम इंडिपेंडेंट। अब जैसे कि हमारा डाइलेटेंट फ्लूइड, कौन सा फ्लूइड मेरे प्यारे बच्चे? डाइलेटेंट फ्लूइड। तो डाइलेटेंट फ्लूइड में क्या होता है कि एन की वैल्यू एक से ज्यादा होती है, एक से ज्यादा होती है फिर विस्कोसिटी हमारी बढ़ती है। तो इसमें हमारा चीनी और पानी का मिक्सचर, चीनी और शुगर का सोल्यूशन, चीनी और शुगर सोल्यूशन, और भी बहुत सारे ऐसे भतेरे एग्जाम्पल पड़े हुए हैं जिसमें हमारा पानी और चीनी को मिक्स करके स्टीयरिंग करेंगे तो हमारी विस्कोसिटी बढ़ेगी, तो वहां पे शियर थिकनिंग होगी दोस्तों। बहुत सारे ऐसे फ्लूइड हैं और आपको यहां पे क्विक सैंड भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो बेटा? क्विक सैंड भी बोल सकते हो, क्विक सैंड बोल सकते हैं। एक हमारा सीडोप्लास्टिक होता है, एक हमारा सीडोप्लास्टिक होता है दोस्तों, जिसमें एन की वैल्यू एक से कम होती है, विस्कोसिटी हमारी घटती है, विस्कोसिटी हमारी घटती है, जिसमें हमारा एग्जाम्पल हो जाता है दोस्तों ब्लड और मिल्क। ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, ब्लड और हमारा मिल्क। तो ये देखो Bingham plastic, pseudoplastic, dilatant fluid सब हमारे टाइम इंडिपेंडेंट में आते हैं, ये सब हमारे टाइम इंडिपेंडेंट में आते हैं। तो ये पूरा का पूरा नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड का क्लासिफिकेशन हो गया। जो हमारे न्यूटन्स के जहां विस्कोसिटी को ओबे नहीं करते हैं उसको हम नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड बोलते हैं। गाइस मैं आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आज ये फाइव कॉन्सेप्ट का लेक्चर जरूर देख कर जाना। डिफरेंट एग्जामिनेशंस में काम नहीं आया तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा दोस्तों। पांच क्वेश्चंस अगर आपके एग्जामिनेशंस में ना फंसे तो मैं जो कहोगे वो हार जाऊंगा। बट आपकी ये नैतिक जिम्मेदारी है दोस्तों कि इस सेशंस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और अपने आप के को इस कंटेंट को एग्जामिनेशंस तक लेकर के जाना। अक्सर करके इस टॉपिक से क्वेश्चंस मैंने हमेशा देखे हैं, तो मैं हमेशा कॉन्सेप्ट को आप देना चाहता हूं। तो गाइज अब तक की जर्नी कैसी रही फटाफट मुझे बताइएगा। कभी-कभी तो यही पूछा जाता है कि आप देखो एक चीज याद रखना, ये वाला जो हमारा होता है वो हमारा आइडियल फ्लूइड का होता है। ये वाला हमारा किसका होता है बेटा? आइडियल फ्लूइड का होता है। अगर एकदम नीचे हो, और ये वाला हमारा आइडियल सॉलिड होता है, एकदम ऐसे जो जाता है वो हमारा आइडियल सॉलिड होता है। तो ये डिफरेंट फ्लूइड के लिए हमने ग्राफ बनाया, मजा आया, सब लोग बताइएगा। तो गाइस आगे की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा कॉन्सेप्ट है दोस्तों, कंटिन्यूटी इक्वेशंस। फ्लूइड मैकेनिक्स की जान है ये, फ्लूइड मैकेनिक्स का हार्ट है, फ्लूइड मैकेनिक्स का दिल है, जहां से हर बार एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस आते हैं। जैसे मेरे प्यारे बच्चे कि एक हमारा कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स है थ्री डी में, जैसे कि इस तरह का फ्लो हो रहा है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में। गाइस आप लोग please, it's my request to all of you, please share, जिसमें हमारा फ्लो थ्री डी हो रहा है, थ्री डी फ्लो हो रहा है दोस्तों, एक्स में हो रहा है फ्लो, वाई में फ्लो हो रहा है और जेड में। कैसा सबसे घटिया फ्लो हमारा बेटा होता है, थ्री डी होता है, अनस्टडी होता है, थ्री डी और अनस्टडी, और हमारा कंप्रेसिबल, जहां पे पार्टिकल की वेलोसिटी एक्स और वाई और जेड सब में रहेंगे। अनस्टडी में क्या होगा, प्रॉपर्टी हमारा क्लासेस एकदम बाइलिंगुअल होता है, जैसे आपको हिंदी में मैं बोल रहा हूं वैसे ही मैं वहां पे भी हिंदी में ही बोलता हूं। और इसी तरह से आसान आसान शब्दों का हम चयन भी करते हैं दोस्तों। कंप्रेसिबल में क्या होता है दोस्तों, डेंसिटी भी हमारी क्या होगी, चेंज। डेंसिटी भी हमारी क्या होगी बेटा, चेंज। चेंज होगी with respect to space, with respect to space. अक्सर करके मैंने ये देखा है दोस्तों, अनस्टडी में क्या होगा कि डेंसिटी हमारी टाइम के सापेक्ष में क्या होगी बेटा, चेंज होगी। थ्री में क्या होगा कि पार्टिकल की वेलोसिटी हमारी एक्स में भी होगी, वाई में होगी, जेड में भी होगी। ये बात दिमाग में रखना बेटा। कंटिन्यूटी इक्वेशंस किस सिद्धांत पे आधारित है, I think सबसे पूछा जाएगा तो आप लोग तुरंत जवाब दे दोगे, हाँ सर ये तो मुझे पता है, चलो बता ही दो। अच्छा, कंटिन्यूटी इक्वेशंस किस सिद्धांत पे आधारित होता है बताइएगा। तो कंटिन्यूटी इक्वेशंस आप सब लोगों को पता होना चाहिए, मास के कंजर्वेशन सिद्धांत पर आधारित। तो मास का कंजर्वेशन सिद्धांत यही कहता है कि नेट मास जितना इस कंट्रोल वॉल्यूम में इन करेगा उतना ही हमारा क्या कर जाएगा, आउट कर जाएगा दोस्तों। नेट मास हमारा जितना इसमें इन करेगा उतना ही हमारा क्या कर जाएगा, आउट कर जाएगा। गाइस यार सेशंस को दमदार तरीके से शेयर होना चाहिए यार, सेशंस हमारा दमदार तरीके से क्या होना चाहिए, शेयर होना चाहिए। ये मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा, और रिक्वेस्ट क्या ही करूं यार, तो फटाफट यार सब लोग एक बार सेशंस को शेयर कर दो। तो अब आपको पता चल गया कि यार ये continuity equations conservation of mass पे आधारित है, मतलब मास हमारा नेट क्या होना चाहिए जरा बताइएगा बेटा, एम डैश जो हमारा होना चाहिए वो क्या होना चाहिए बेटा, कांस्टेंट होना चाहिए मास हमारा। तो इसमें जो हमारा कंटिन्यूटी इक्वेशंस निकल के आता है धूमधाम तरीके से बेटा, इसमें जो हमारा कंटिन्यूटी इक्वेशंस निकल के आता है थ्री डी के लिए, del by del x rho u plus del by del y rho v plus del by del z rho w plus del rho by del t equal to zero. ये हमारा कंटिन्यूटी इक्वेशंस का एक्चुअल फॉर्मेट है दोस्तों, एक्चुअल फॉर्मेट है। कौन से फ्लो के लिए जरा बताइएगा, जब हमारा फ्लो कैसा हो, थ्री डी हो और अनस्टेडी हो, और यहां पे साथ साथ कंप्रेसिबल हो दोस्तों, क्योंकि देखिएगा यहां पे पार्टिकल की वेलोसिटी एक्स में भी है, वाई में भी है, जेड में भी है, क्योंकि थ्री डी में ऐसा ही होता है कि पार्टिकल की वेलोसिटी एक्स वाई जेड में होता है। अनस्टेडी इसलिए है दोस्तों क्योंकि del rho by del t की वैल्यू हमारी जीरो नहीं है, यहां पे del rho by del t का फैक्टर हमारा है इसमें। और फिर उसके बाद यहां पे डेंसिटी एक्स वाई और जेड के सापेक्ष में क्या हो रहा है बताइएगा, चेंज हो रहा है। डेंसिटी हमारा एक्स वाई जेड के सापेक्ष में क्या हो रहा है बेटा, चेंज हो रहा है।
तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, मैं आप लोगों से अगेन गुजारिश करूंगा फटाफट सब लोग आ जाओ। टॉप फाइव कॉन्सेप्ट पे अगर आपने पकड़ बना दिया तो मजा ही आ जाएगा, मैं आपको बता रहा हूं। चलिए शानदार तरीके से, तो इसके स्पेसिफिक सिचुएशन है, आप लोगों को ध्यान में रखना पड़ेगा कि ये हमारा। अब देखो कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चंस ये पूछा जाएगा, जैसे क्वेश्चंस कैसे पूछा जाता है, क्वेश्चंस ये पूछा जाएगा कि भाई del U by del X plus del V by del Y तो del W by del Z अगर आपका जीरो है तो ये हमारा कब यूज होगा। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये कब यूज होगा, ये कब यूज होगा, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों, इसको हम कब यूज करेंगे। तो ये एक कंटिन्यूटी क्वेश्चंस का ही फॉर्मेट है, लेकिन कब के लिए, कब के लिए फटाफट बताइएगा दोस्तों, जब मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा। यार कॉन्सेप्ट का सेशन है, अगर आप लोग थोड़ा सा पिंच करो तो मजा ही आ जाएगा यार। ठीक है, आ जाओ यार फटाफट। देखो यहां पे पहली बात del rho by del T का फैक्टर नहीं है, हाँ नो डाउट ये थ्री डी के लिए होगा और स्टडी के लिए होगा। और मैं आपको ये भी बता दूं क्योंकि रो हमारा यहां पे है ही नहीं फैक्टर्स में, रो हमारा एक्स वाई जेड के साथ है ही नहीं, तो मुझे लग रहा है कि यहां पे इनकम्प्रेसिबल हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? इनकम्प्रेसिबल। इसके लिए हमारा थ्री डी हो जाएगा, स्टडी हो जाएगा, साथ साथ हमारा क्या हो जाएगा? इनकम्प्रेसिबल हो जाएगा, इनकम्प्रेसिबल हो जाएगा यार। तो कंटिन्यूटी क्वेश्चंस में अगर हम बोले कि आ, ये इक्वेशंस कब यूज होगा, इसी में करना कुछ नहीं है। मास्टर इक्वेशंस में आपको जैसे कि आ, del rho by del T नहीं है तो तुरंत आप समझ जाना कि स्टडी के लिए होगा। अगर हमारा अंदर रो नहीं है, इसके अंदर रो नहीं है तो समझ जाना इनकम्प्रेसिबल हो। ये बात दिमाग में रख लेनी है दोस्तों, ये बात आपको दिमाग में रख लेनी है, ठीक है। ओके गाइस, तो ये कंटिन्यूटी क्वेश्चंस पे अक्सर करके देख लेना। और मैं आपको ये भी बता दूं कंटिन्यूटी क्वेश्चंस का ये वाला फॉर्मेट बहुत ज्यादा फेमस हुआ है यार, rho one A one V one is equal to rho two A two V two. ये अक्सर करके या तो इस पे न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं या तो इस पे थ्योरी क्वेश्चंस पूछे जाता है कि न्यूमेरिकल्स या थ्योरी। इसकी कंडीशंस क्या है दोस्तों, पहली बात वन डी के लिए होगा और स्टडी के लिए, बट एक सेक्शन है एक से दो जाने पे, दैट्स कि एक से दो जाने पे अगर हमारा सेक्शन है एक से दो जाने पे बाय डिफॉल्ट अगर हमारी डेंसिटी चेंज हो रही है दोस्तों, तो यहां पे हम बोल सकते हैं क्योंकि रो वन से रो टू हुआ तो कंप्रेसिबल होगा, ये हमारा कंप्रेसिबल। इसी के हमारे कई सारे फॉर्मेट है, rho one Q one is equal to rho two Q two, और यहां पे एम डैश इजकल टू हमारा क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। एम डैश इजकल टू क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा दोस्तों।
M dash equal to क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चे, सी हो जाएगा। तो यार फटाफट सब लोग आ जाओ यार, क्या मतलब मैं आप लोगों से जानना चाह रहा हूं यार कि क्या माइंडसेट चल रहा है कॉन्सेप्ट को लेकर के। 2023 का एग्जामिनेशंस में आपको कॉन्सेप्ट पढ़ने हैं या नहीं करने हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट ही आपका सिलेक्शन दिलाएगा। वन डी स्टडी और कंप्रेसिबल फ्लो के लिए बोलेगा कि ये वाला इक्वेशंस कब यूज होगा, तो आपके कंडीशंस ये होंगे, आपको पता होना चाहिए। स्टडी नहीं है क्योंकि स्टडी इसलिए है बेटा क्योंकि टाइम का फैक्टर्स है ही नहीं। वन डी इसलिए है कि हमारा वेलोसिटी एक्स और वाई जेड में नहीं, वाई और जेड में नहीं है, और कंप्रेसिबल इसलिए है कि रो वन से रो टू हो रहा है। अब अगर यही हमारा फ्लो दोस्तों वन डी हो जाए और स्टडी हो जाए, साथ में अगर हमारा इनकम्प्रेसिबल हो जाए, तो यार ऐसे सिनेरियो में हमारा क्या हो जाएगा, आपका रो वन रो टू कट जाएगा और A one V one equal to A two V two हो जाएगा। ये वाला भी कभी कभी पूछा जाता है कि A one V one equal to A two V two, जो most of the hundred percent students को याद रहता है कब यूज होगा, तो आपको पता होना चाहिए कि वन डी के लिए होगा, स्टडी के लिए होगा और इनकम्प्रेसिबल के लिए होगा। ठीक है, आप लोग बताओ यार, क्या आप लोग ऐसा ही चाहते हो कि सिर्फ और सिर्फ आपसे क्वेश्चंस का डिस्कशन किया जाए, कॉन्सेप्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है? तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि देखो मजा तो तभी आएगा ना जब आपका रिक्वायरमेंट पूरा हो। ठीक है, चलो शानदार तरीके से ये हमने पढ़ा। इसमें और भी सारे फॉर्मेट बन जाते हैं, आपको होमवर्क में जवाब देना है दोस्तों। ये वाला इक्वेशंस कब यूज होगा, कंटिन्यूटी इक्वेशंस का ही फॉर्मेट है ये, कि ये वाला इक्वेशंस कब यूज होगा, ये वाला इक्वेशंस हमारा कब यूज होगा, आप सब लोगों को बताना है। Del rho by del T equal to कितना, जीरो। ये वाला कब यूज होगा आपको कमेंट सेक्शन में आज नहीं, जब भी आप वीडियो देखें जरूर बताइएगा, क्योंकि इसके कंडीशंस क्या होंगे, क्योंकि कंडीशंस आपको ही बताने हैं पेपर में, और आपको चार ऑप्शन देंगे, कोई ना कोई एक ऑप्शन सही होगा, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है इसका जवाब। ठीक है, चलो अब हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखो, एसएफडी बीएमडी। I think ये बात तो सब लोग सहमत होंगे कि यार एसएफडी बीएमडी से क्वेश्चंस अक्सर करके पूछा जाता है। सहमत हो तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में यार कि आज तक कभी ऐसा हुआ है क्या कि सोम इस, किसी भी एग्जामिनेशन का पेपर हुआ और एसएफडी बीएमडी से क्वेश्चंस नहीं आए हों। अगर ऐसा है तो मुझे बताइएगा, और आपके पेपर में किस तरह के एसएफडी बीएमडी के क्वेश्चंस आएंगे मैं आपको आज बताऊं, इससे बाहर आ जाए तो मुझे बताइएगा। आज मैंने इस पूरे मैकेनिकल और सिविल इंजीनियरिंग के उस कंसेप्ट को मैंने लिया है, टॉप फाइव कॉन्सेप्ट, जहां से अक्सर करके क्वेश्चंस एग्जाम में आता ही आता है। मैंने यहां पे बोला ना, इसको तो सोच समझ के बोलता हूं यार कि मैं पांच नंबर आपके फिक्स करने की गारंटी देता हूं इस सेशंस के माध्यम से।
मतलब एक सिंगल सेशन जो है आपको एक घंटे का पांच नंबर दे रहा है। Why are you not investing such kind of sessions time? आपको इस तरह के सेशंस में अपने टाइम इन्वेस्ट करना चाहिए दोस्तों। तो ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है दोस्तों। और आप बताइएगा, सबसे बड़ी बात मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूं, क्वेश्चंस की कंसेप्ट। आप बताइएगा, मैं आपको क्वेश्चंस करा रहा हूं, इसकी कंसेप्ट कंसेप्ट करा रहा हूं दोस्तों। देखिए दोस्तों, एक चीज याद रखिएगा, पहली बात, एक बात हमेशा याद रखिएगा, एसएफडी बीएमडी में जैसे ये सिंपली सपोर्टेड बीम है और पॉइंट लोड बीच में आ रहा है, तो यहां पे मैक्सिमम एसएफडी हमारा इस तरह का बनेगा दोस्तों। इसका हमारा एसएफडी इस तरह का बनेगा और हमारा बीएमडी हमारा इस तरह का बनेगा, बीएमडी हमारा इस तरह का बनेगा और यहां पे पी बाई टू हो जाएगा और यहां पे पी बाई टू हो जाएगा और बीच में हमारा शियर फोर्स की वैल्यू जीरो होगी। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, जैसे ए है और ये हमारा बी है और ये सी है, ए और बी के बीच में अगर हमारा पॉइंट लोड हो, ऑलवेज याद रखिएगा, ए और बी के बीच में हमारा अगर पॉइंट लोड है तो एसएफडी ए और बी के बीच में ऑलवेज याद रखिएगा रेक्टेंगल बनेगा। ऑलवेज याद रखिएगा क्या बनेगा बेटा, रेक्टेंगल बनेगा। और बी और सी के बीच में भी हमारा पॉइंट लोड है तो इसके इसके बीच में भी हमारा क्या बनेगा, रेक्टेंगल ही बनेगा। और एसएफडी से एक ऑर्डर ज्यादा होता है बीएमडी, एसएफडी से हमारा एक ऑर्डर ज्यादा हो जाता है बीएमडी। यहां पे बीएमडी हमारा हो जाएगा दोस्तों पीएल बाई फोर, यहां पे हमारा बीएमडी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पीएल बाई फोर। कभी कभी एग्जामिनेशन से पूछा जाता है कि सिंपली सपोर्टेड बीम में अगर हमारा लोड पॉइंट लोड आ रहा तो मैक्सिमम शियर फोर्स कितना होगा, तो आप याद रखिएगा पी बाई टू होगा। मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कितना होगा, पीएल बाई फोर होगा। एसएफडी का हमारा शेप पूछा जाता है कि एसएफडी का शेप क्या होगा, तो आप ये बता दीजिएगा एसएफडी का शेप हमारा पी बाई टू इस तरह का, बीएमडी का शेप हमारा इस तरह का होगा दोस्तों। और यही अगर हमारा सिंपली सपोर्टेड बीम में अगर हमारा एसएसबी बीम है लेकिन यूडीएल लोड लग रहा है, कैसा लोड लग रहा है, यूडीएल, डब्ल्यू लोड अगर आपका हर जगह लग रहा है तो यहां पे शियर फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी डब्ल्यू एल बाई टू और बीचों बीच हमारा शियर फोर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी दोस्तों। हाँ बिल्कुल देंगे बेटा। और बीएमडी हमारा हो जाएगा, देखो एसएफडी हमारा ट्रायंगल है यहाँ पे, देखो एक बात याद रखिएगा, लोडिंग डायग्राम खुद का हमारा यहां पे क्या है जरा बताइएगा, लोडिंग डायग्राम मेरे प्यारे बच्चे खुद तो क्या है जरा बताइएगा, रेक्टेंगल है। जब खुद हमारा लोडिंग डायग्राम रेक्टेंगल होगा तो एसएफडी हमारा ट्रायंगल होगा, उससे एक ऑर्डर हमारा ज्यादा हो जाएगा दोस्तों। और यहां पे देखो डब्ल्यू एल बाई टू होगा।
यहां पे हमारे प्यारे बच्चे डब्ल्यू एल बाई टू होगा। और यहां पे बेंडिंग मोमेंट बीएमडी जो होगा मेरे प्यारे बच्चे पैराबोलिक, कैसा होगा? पैराबोला। और मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट पूछा जाता है तो W L L square by eight, ये कई बार एग्जामिनेशंस में पूछा गया है। इस केस में हमारा मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कितना होगा, तो W L square by eight, याद रखिए डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई कितना होगा, एट होगा। दोस्तों आपसे पूछा जाए कि इस केस में शियर फोर्स की वैल्यू जीरो कितने डिस्टेंस पे होगा, तो आपके जवाब क्या आएंगे कि अगर हमारा सिंपली सपोर्टेड बीम है और यूडीएल लोड से सब्जेक्टेड है तो शियर फोर्स की वैल्यू जीरो कहां होगा और कितना होगा, तो जीरो हमारा सेंटर पे होगा, एल बाई टू पे होगा। इसमें भी हमारा शियर फोर्स की वैल्यू जीरो होगी सेंटर पे, अपने साइन को चेंज करेगा। जहां पे हमारा शियर फोर्स हमारा जीरो होता है, जहां पे याद रखिएगा शियर फोर्स हमारा जीरो होता है, वहां पे बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू या तो मैक्सिमम होगी या तो मिनिमम होगी, या तो मैक्सिमम या तो मिनिमम, ये चीज याद रखिएगा। अब मेरे प्यारे बच्चे इसी में कभी-कभी पूछ लिया जाता है, इसी में कभी-कभी पूछ लिया जाता है दोस्तों कि अगर हमारा सिंपली सपोर्टेड बीम ही है, अगर हमारा सिंपली सपोर्टेड बीम है, सिंपली सपोर्टेड बीम है और आपकी यूबीएल लोड से सब्जेक्टेड है दोस्तों, किस तरह से लोड से सब्जेक्टेड है, यूबीएल लोड से सब्जेक्टेड है, इसकी हमें आप एसएफडी बताइए, इसकी हमारी एसएफडी बताइए, इसकी हमारी एसएफडी बनाइए, ये हमारी एसएफडी बताइए। दोस्तों आपको यहां पे एक चीज मैं आपको बता दूं, एसएफडी का शेप जो बनेगा कुछ इस तरह का बनेगा और बीएमडी जो बनेगा दोस्तों वो हमारा इस तरह का बनेगा। ये हमारा पैराबोलिक होगा, ये हमारा पैराबोला होगा और ये हमारा मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट जो होगा W L square by nine root three होगा। और यहां से L equal to X equal to L by root three पे हमारा शियर फोर्स की वैल्यू जीरो होगी, तो यहीं पे हमारा बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू क्या होगी, मैक्सिमम होगी दोस्तों। यार लेट मत होया करें बेटा प्लीज, मैं आप लोगों से यहां पे क्यूबिक पैराबोलिक हो जाएगा, क्यूबिक पैराबोला हो जाएगा। गाइस मेरा पूरी कोशिश है आप लोगों को बेस्ट कंटेंट दिया जाए यार, इंडिया का आपको बेस्ट कंटेंट दिया जाए, सो that कि यार आप लोग जब किसी एग्जामिनेशंस में जाएं तो आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस हमारे सेशन से आपको देखने को मिले। तो यहां पे थोड़ा सा एक चीज याद रखिएगा दोस्तों, ऐसे, ऐसे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और यहां पे भी थोड़ा सा स्लोप में आप लोग देखिएगा बेटा, ऐसे, ऐसे होता है। ये चीज याद रखिएगा दोस्तों। और आपको एक बात मैं बता दूं कि आपसे पूछे कि मैक्सिमम, अगर आपसे इसमें पूछे कि मैक्सिमम शियर फोर्स की वैल्यू कितनी होगी, मैक्स शियर फोर्स, तो यहां पे डब्ल्यू एल बाई थ्री होगी, डब्ल्यू एल बाई थ्री होगी, याद रखिएगा। मैक्सिमम शियर फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, डब्ल्यू एल बाई थ्री हो जाएगी। मेरे प्यारे बच्चे आपको मैं आगे की बात बताऊंगा। जैसे अगर हमारा यही फिक्स बीम हो, यही हमारा कौन सा बीम हो बेटा, फिक्स बीम हो, तो एक बात हमेशा याद रखिएगा दोस्तों, फिक्स बीम के केस में हमारा इसका एसएफडी इस तरह का बनता है, एसएफडी हमारा इस तरह का बनेगा, बीएमडी हमारा इस तरह का बनेगा। तो वो फिक्स बीम है और पॉइंट लोड से सब्जेक्टेड है, फिक्स बीम में है, पॉइंट लोड से सब्जेक्टेड है दोस्तों। तो एसएफडी हमारा इस तरह का बनेगा, बीएमडी हमारा इस तरह का बनेगा, ये चीज याद रखिएगा, क्योंकि पॉइंट लोड होगा तो ऑब्वियस बात है दोस्तों। अब मैक्सिमम शियर फोर्स की वैल्यू हमारी पी बाई टू होगी, मैक्सिमम शियर फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों, पी बाई टू हो जाएगी। तो समझने की कोशिश करिएगा। और यही हमारा यूडीएल लोड लगेगा, इस पे यूडीएल लोड लगेगा तो यहां पे maximum shear force W L by two हो जाएगा और डायग्राम इसका इस तरह का बनेगा। लेकिन बीएमडी की बात करोगे आप जब, तो बीएमडी हमारा इस तरह का बनेगा, पैराबोलिक। मैक्सिमम हमारा bending moment W L square by twenty four होगा। याद रखिएगा जब फिक्स बीम यूडीएल से सब्जेक्टेड होगा तो W L square by twenty four हमारा मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट होगा। I am, I am sorry, sorry guys, maximum नहीं होगा, सेंटर पे हमारा बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू इतनी होगी W L square by twenty four, और सपोर्ट पे हमारी बेंडिंग मोमेंट हो जाएगी W L square by twelve. Important point पता है क्या है? इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है पता है? इंपॉर्टेंट is that कि आपको यह सोचना है कि यार मैक्सिमम कहां होगा, क्योंकि ये फिक्स बीम है, क्योंकि ये हमारे मेरे प्यारे बच्चे कौन सा बीम है जरा बताइएगा, फिक्स बीम है। ये आपको सोचना है। देखो दोनों में जो ज्यादा हमारा जहां होगा वहां, दोनों में जहां पे ज्यादा जो, जो वैल्यू हमारी ज्यादा होगी वहीं पे हमारा बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी। ठीक है, तो ये सारी चीजें यार आप लोगों को दिमाग में रखना है जब आप एग्जामिनेशंस में जा रहे हैं। फिर जैसे कि आपको सिंपली सपोर्टेड बीम के बाद अगर कैंटिलीवर बीम है, पॉइंट लोड से सब्जेक्टेड है, तो हर जगह पे शियर फोर्स की वैल्यू आपकी, अच्छा पॉइंट लोड से है, आप ही बताइएगा मेरे प्यारे बच्चे, पी लोड अगर हर जगह पे लग रहा, अच्छा इसका डिटेल्ड कॉन्सेप्ट एकदम एक हाँ, दो पॉइंट ऑफ कंट्राफ्रैक्चर इसी बीम में आएंगे दोस्तों, जहां पे हमारे बेंडिंग मोमेंट हमारे साइन को चेंज कर रहे हैं। दो पॉइंट ऑफ कंट्राफ्रैक्चर जो कि यहां से हमारा एल बाई फोर पे होता है, फिक्स सपोर्ट से एल बाई फोर पे इधर और उधर से हमारे पॉइंट ऑफ कंट्राफ्रैक्चर होते हैं, जहां पे बेंडिंग मोमेंट हमारे साइन को क्या करते हैं, चेंज करते हैं दोस्तों। This is the very very nice concept for you guys. फिर उसके बाद मेरे प्यारे बच्चे, कैंटिलीवर बीम में अगर हमारा पॉइंट लोड आ रहा है एंड पे, तो इसकी हमारी एसएफडी इस तरह से बनती है। अब आप ही बताइए, यहां से यहां तक पॉइंट लोड है तो एसएफडी कैसा बनेगा, रेक्टेंगल बनेगा। बीएमडी हमारा कैसा बनेगा, ट्रायंगल बनेगा। Maximum bending moment cantilever beam में हमारा फिक्स सपोर्ट पे होगा, तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट हमारा यहां हो जाएगा दोस्तों। अगर इसी पे हमारा यूडीएल लोड आएगा दोस्तों, तो मैक्सिमम शियर फोर्स हमारा इतना हो जाएगा और ये हमारा ट्रायंगल बन जाएगा यार। ये हमारा कैसा बन जाएगा मेरे प्यारे बच्चे, ट्रायंगल बन जाएगा यार। और ये वाला हमारा पैराबोलिक बनेगा। और कभी-कभी तो पूछा जाता है कि दोस्त इसमें हमारा कितना होगा मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट, आप लोगों को दिमाग में यहां पे रखना पड़ेगा। मुझे पता है, देखो पॉइंट ऑफ कंट्राफ्रैक्चर पे कितनी होगी, यहां पे तो बेंडिंग मोमेंट हमारा जीरो होगा दोस्त, क्योंकि वहां पे अपना साइन को क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है यार। वकार यूसुफ पिंडा, जहां पे हमारा बेंडिंग मोमेंट साइन को चेंज करेगा उस समय तो हमारे बेंडिंग मोमेंट की इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी यार। आ जाओ फटाफट यार, सभी लोगों से मेरी गुजारिश है, बहुत ही शानदार सेशन हो रहा है आज तो यार, हिस्टोरिकल सेशन है आज का तो। अब इसी में कभी-कभी पूछ देता है कि नहीं जी आपका ये लोड अगर हमारा यूबीएल काइंड ऑफ है, अगर हमारा लोड बेटा यूबीएल काइंड ऑफ है, लोड खुद ही अपने आप में ट्रायंगल है, तो मैक्सिमम हमारा शियर फोर्स इस तरह का बनेगा दोस्तों, जो कि डब्ल्यू एल बाई टू, और ये हमारा पैराबोला हो, क्योंकि लोड खुद ही अपने आप में ट्रायंगल है तो बीएमडी तो हमारा ये होगा, और ये हमारा क्यूबिक पैराबोला, क्यूबिक पैराबोला होगा, ये हमारा क्यूबिक पैराबोला होगा जो कि मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट देगा W L square by six, ये याद रखिएगा। तो आपको ये हर शेप की एसएफडी बीएमडी याद रखनी पड़ेगी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है यार, ठीक है। तो गाइज आगे बढ़े, फटाफट बताइएगा यार। यार engineers why are you not यार taking this class as a serious mode, क्योंकि यार आपको मैंने बोला ना पांच क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में फंसेंगे, और ये आपको पता तब चलेगा जब आप एग्जामिनेशंस में बैठोगे यार। और इसके डिटेल्ड कॉन्सेप्ट में मंडे को एप्लीकेशंस पे शुरू कर रहा हूं, तो जितने वॉरियर्स आप लोग अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं एप्लीकेशंस पे, फटाफट ज्वाइन कर दो यार। Either you have to join the mechanical civil महापेक, या फिर आपको, आ, रिस्पेक्टेड ब्रांच के SSC JE के फाउंडेशन बैचेस ज्वाइन कर दो यार। गाइज मैं आपको बताऊं, this, these batches are the selection batches, don't wait, quickly join करो, अभी डिसीजंस तुरंत कर दो यार।
देखो ये आपको साइन कन्वेंशन जैसे हम यूजुअली साइन कन्वेंशन से फॉलो करते हैं दोस्तों, साइन कन्वेंशन से स्टैंडर्ड जो माना जाता है, जैसे कि हम जब सेक्शंस लेते हैं, जब हम सेक्शंस लेते हैं तो शियर फोर्स जैसे सेक्शन के राइट साइड में नीचे, लेफ्ट साइड में ऊपर, तो हमारा सेक्शंस ऐसे पॉजिटिव हो जाता है। तो ये यूनिवर्सली अडॉप्टेड है और इसी को हम स्टैंडर्ड मानते हैं। तो यहाँ पे शियर फोर्स की माइनस ले लिया जाता है, तो उसी तरीके से आपका प्लस माइनस आ जाता है। अब फिर मेरे प्यारे बच्चे अगला जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों स्लोप एंड डिफ्लेक्शंस का। हमेशा हमने देखा है कि आपके पेपर में एक क्वेश्चंस डिफरेंट बीम के डिफरेंट लोडिंग के स्लोप एंड डिफ्लेक्शन के आ जाता है। स्लोप एंड डिफ्लेक्शन के क्वेश्चंस मैक्सिमम आ जाता है दोस्तों। जैसे आपसे बोलेगा कि एक कैंटिलीवर बीम है, उसके एंड पे हमारा मोमेंट आ रहा है कैपिटल एम, कंसंट्रेटेड मोमेंट आ रहा है कैपिटल एम, कैंटिलीवर बीम है जिसकी लंबाई कितनी है, एल है। तो इसमें पहले तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कितना होगा, एम होगा, और फिर उसके बाद स्लोप की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, M L by E I, M L by E I. Deflection की मैक्सिमम वैल्यू होगी M L square by two E I. Deflection की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, M L square by two E I. Deflection की वैल्यू स्लोप का कितना गुना, एल बाई टू गुना। मैक्सिमम डिफ्लेक्शन स्लोप का कितना times, L by two times. फिर अगर इसी में हमारा पॉइंट लोड आएगा दोस्तों, एंड सपोर्ट पे अगर हमारा पॉइंट लोड आएगा तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट हो जाएगा डब्ल्यू एल और मैक्सिमम स्लोप की वैल्यू हो जाएगी W L square by two E I. Maximum deflection कितना हो जाएगा दोस्तों, W L cube by three I. अब मैक्सिमम डिफ्लेक्शन का स्लोप के साथ क्या रिलेशन है, two L by three times. Maximum deflection की वैल्यू स्लोप का two L by three times ज्यादा होता है, three two L by three times होता है। ये अक्सर करके एग्जामिनेशंस में मैक्सिमम स्लोप एंड डिफ्लेक्शन का पूछा। अब इसी में हमारा यूडीएल लोड आए तो, तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कितना, अभी अभी मैंने बताया इतना होगा, और इसमें मैक्सिमम स्लोप कितना होगा, W L cube by six E I. अब मैक्सिमम डिफ्लेक्शन का भी फार्मूला याद रखिएगा, डब्ल्यू एल की power four by eight E I. और मैक्सिमम डिफ्लेक्शन और मैक्सिमम स्लोप के बीच में थ्री एल बाई फोर का रिलेशन होता है दोस्तों। और आपको मैं बताऊं, जब हमारा कैंटिलीवर बीम होता है तो अक्सर करके मैंने देखा है कैंटिलीवर बीम में अक्सर करके स्लोप एंड डिफ्लेक्शन की वैल्यू जो मैक्सिमम होती है वो हमारा फ्री एंड पे होती है। कहां होती है, फ्री एंड पे। स्लोप एंड डिफ्लेक्शन की वैल्यू मैक्सिमम जो होती है फ्री एंड पे, और इसमें स्ट्रेन एनर्जी हो जाता है दोस्तों एक बटा दो, आ, P की मैक्सिमम वैल्यू इंटू वाई की मैक्सिमम वैल्यू। अगर इन सभी केसेस में लोड की मैक्सिमम वैल्यू निकालो और मैक्सिमम डिफ्लेक्शंस आपके पास है, इनका इस फार्मूले में रखोगे तो ऑटोमेटिक स्ट्रेन एनर्जी ऑटोमेटिक आ जाएगा। ये सारे केसेस में हमारा कैंटिलीवर बीम था, आ, एक बार कंसंट्रेटेड मोमेंट आ रहा था, एक बार पॉइंट लोड आ रहा था, एक बार हमारा यूडीएल लोड आ रहा था। दोस्तों आगे बढ़ा जाए गाइस, अगर हमारा यही सिंपली सपोर्टेड बीम है, एक बार जैसे कि कैंटिलीवर बीम में ही यूबीएल लोड हो तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट हमारा इतना हो जाएगा, मैक्सिमम स्लोप हमारा इतना हो जाएगा W L cube by twenty four E I, और मैक्सिमम डिफ्लेक्शन हमारा डब्ल्यू एल के power four by thirty E I होगा। अब मैक्सिमम डिफ्लेक्शन की वैल्यू स्लोप के कंपैरिजन में कितना गुना होगा, फोर एल बाई फाइव गुना, जो कि अक्सर करके एग्जामिनेशंस में मैंने देखा है। और, और फिर उसके बाद दोस्तों अगर यही हमारा सिंपली सपोर्टेड बीम हो जाएगा, सिंपली सपोर्टेड बीम में क्या हो जाता है दोस्तों, मैक्सिमम पॉइंट लोड अगर बीच में आ जाता है तो डब्ल्यू एल बाई फोर हो जाता है। अब मैक्सिमम ये सारी चीजें मैंने आपको मेंशन कर दी है। और यहां पे जैसे कि मैक्सिमम स्लोप इतना, ये वाला फार्मूला तो मैंने अक्सर करके कई बार देखा है कि सिंपली सपोर्टेड बीम में अगर पॉइंट लोड आए तो मीट पे तो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन की वैल्यू कितनी होगी, तो W L cube by forty eight E I. आप ऐसा कोई कभी हुआ ही नहीं कि ये दोनों फार्मूले पे क्वेश्चंस ना आ जाए। लेकिन मैं आपको कह रहा हूं कि मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस करने की बजाय सब कुछ करके जाओ यार। इस टेबल को एकदम ना रामबाण समझ, जन्म गुट्ठी समझ। एग्जामिनेशंस में जब भी जाना इसको करके ही जाना यार। अगर ये हमारा यूडीएल लोड आएगा हर जगह डब्ल्यू, तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट इतना हो जाएगा, मैक्सिमम स्लोप इतना, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन इतना। मैक्सिमम डिफ्लेक्शन का स्लोप के साथ ये संबंध है। देखो ये जो आपको दिखाया जा रहा ना, ये आपको मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट एल और ई आई के बीच में स्लोप है, और ये हमारा लोड के टर्म्स में है। दोनों ही फार्मूला अपने आप में सही है। ये हमारा मोमेंट के टर्म्स में है, ये हमारा लोड के टर्म्स में है, इतना याद रखिएगा। Can we proceed to the next concept number 5? Anyone having the idea about the concept number 5? कौन सा ऐसा कॉन्सेप्ट है जो 5 पे आएगा? आप लोग बताइएगा आर के मिश्रा ने कौन से कॉन्सेप्ट को रखा है 5 नंबर पे? टॉप 5 कॉन्सेप्ट पे किसको रखा गया? आप लोग बताइएगा दोस्तों, टॉप 5 नंबर पे किसको रखा गया? गाइज इसका डिटेल वर्जन कॉन्सेप्ट का हमारे पास आ रहा है एप्लीकेशंस पे, सिविल के महापैक में या मैकेनिकल के महापैक में या SSC JE 2.0 या 3.0 के बैचेस में अपने आप को जाकर के फटाफट इनरोल्ड कर दो यार। Most expensive content now as at the rate of affordable हो जाए, हो गया है। 2700 में सब कुछ दिया जा रहा है 3.0 2.0 में। तो वेट मत करो, जाओ अपने आप को इनरोल करो दोस्तों। ज्वाइन करते समय ऑलवेज बैचेस को या वहां पैक का कोड जरूर यूज कर देना वाई टू जीरो वन। दोस्तों अगला है हमारा इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स।
इलास्टिक कांस्टेंट में जैसे हमारा मटेरियल एक होता है होमोजीनियस, क्या होता है तो होमोजीनियस में क्या होता है कि एक स्पेसिफिक डायरेक्शंस में मटेरियल की प्रॉपर्टी क्या हो जाती है, सेम हो जाती है, सेम हो जाती है। एक गिवन डायरेक्शंस में हमारी प्रॉपर्टी क्या हो जाती है, सेम हो जाती है। अब जैसे कि आइसोट्रॉपिक में क्या होता है दोस्तों, आइसोट्रॉपिक में एक गिवन पॉइंट पे कभी भी किसी भी डायरेक्शन में रह जाओ, ये ई, ये हमारा आइसोट्रॉपिक हो गया। और होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक में क्या होता है दोस्तों कि आप अगर यहां पे रहोगे ना, यहां पे क्या होता है, कहीं भी रहो किसी भी डायरेक्शन में, कहीं भी किसी भी डायरेक्शन में प्रॉपर्टी हमारी क्या होती है, सेम। इसमें इंडिपेंडेंट दो होता है, टोटल चार होता है। और होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक मटेरियल्स के लिए जो हमारा इलास्टिक कांस्टेंट्स पे अक्सर करके फार्मूला पूछा जाता है दोस्तों, जिसमें एक फार्मूला हमारा बहुत पॉपुलर है E equal to two G one plus mu, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला। और एक हमारा होता है दोस्तों E equal to three K one minus two mu. फिर एक हमारा होता है दोस्तों E equal to nine K G बटा थ्री के प्लस जी। फिर एक होता है म्यू इक्वल टू दोस्तों बत्तीस के माइनस बासठ, बत्तीस बटा बासठ। ये आपको फार्मूले चार हैं, चारों पे अक्सर करके न्यूमेरिकल्स या तो डायरेक्ट फार्मूला पूछ लिया जाता है, या तो पूछा जाता है होमोजीनियस क्या होता है, आइसोट्रॉपिक क्या होता है, या होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक क्या होता है। इसके लिए इंडिपेंडेंट की संख्या कितनी होती है, दो होती है, और ये टोटल हमारा कितना होता है, चार होता है। अगर आपको गाइज आज का सेशन रिलेटली अच्छा लगता है ना, तो पूरे सेशन को लाइक जरूर करना और प्यारा सा कमेंट वीडियो कंप्लीट हो जाने के बाद करना जरूर, और कोशिश करना मेरी क्लासेस शाम को सात बजे रेगुलर लाइव आकर के पढ़ने का, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए बहुत मेहनत करता हूं, सोचता हूं कि यार ऐसे कॉन्सेप्ट आप लोगों को प्रोवाइड करूं जिससे हमारा इंजीनियर्स कम से कम टॉप फाइव कॉन्सेप्ट तो SSC JE में आने वाला जो पांच नंबर का क्वेश्चन एक सेशन से करके जाए दोस्तों। दोस्तों उसके बाद मैं आपको बता दूं, कभी-कभी पूछा जाता है कि आर्थोट्रॉपिक मटेरियल क्या होता है। तो आर्थोट्रॉपिक में क्या होता है मेरे प्यारे बच्चे, आर्थोट्रॉपिक में आर्थोट्रॉपिक में कभी-कभी पूछे तो आर्थोट्रॉपिक हमेशा याद रखिएगा कि आर्थोट्रॉपिक एक स्पेशल केस है। इसमें क्या होता है दोस्तों कि अगर कोई मटेरियल होता है ना, इसमें हमारा मटेरियल होता है तो तीन म्यूचुअल परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में प्रॉपर्टी हमारी डिफरेंट आ जाती है। देखो इसमें अगर हमारा E1 हो जाए, इसमें हमारा E2 हो जाए, इसमें E3, मतलब एक स्पेशल कंडीशंस बन जाए जिसमें कि तीन म्यूचुअल परपेंडिकुलर, जैसे इंडिपेंडेंट की संख्या नौ और टोटल हमारे बारह हो जाए, ठीक है। फिर मेरे प्यारे बच्चे एक हमारा होता है एनाइसियोट्रॉपिक। एनाइसियोट्रॉपिक में देखो एनेसियोट्रॉपिक में क्या होता है दोस्तों, एनेसियोट्रॉपिक में, एनेसियोट्रॉपिक में क्या होता है दोस्तों, कहीं भी आप प्रॉपर्टी मेजर करने चलोगे ना, कुछ भी सेम नहीं आपको दिखेगा यार, nothing should be same like that. आपको कहीं भी आप मेजर करना, एक इधर जाओगे, इधर जाओगे, इधर जाओगे, इधर जाओगे, इधर जाओगे, इधर जाओगे, हर जगह आपकी property E one, E two, E three, मतलब कहीं पे मैच ही नहीं करेगा यार, गजब की स्थिति बन जाती है यार एनेसियोट्रॉपिक में यार। तो मेरे प्यारे बच्चे यहां पे हमारा जो हो जाता है इंडिपेंडेंट की संख्या 21 हो जाती है और टोटल हमारा 36 हो जाता है। आर्थोट्रॉपिक में इंडिपेंडेंट हमारे 9 होते हैं, टोटल हमारा 12 होता है। तो एग्जामिनेशंस में या तो आपको पूछेगा आर्थोट्रॉपिक मटेरियल क्या होता है, या आपसे पूछेगा एनेसियोट्रॉपिक मटेरियल क्या होता है, या तो आपसे पूछेगा आर्थोट्रॉपिक में इंडिपेंडेंट की संख्या बताइए, एनेसियोट्रॉपिक में इंडिपेंडेंट की संख्या बताइए, या आपसे पूछेगा टोटल इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स की संख्या बताइए। तो guys today 5 concept I have delivered, so many questions can be arise from here, you have to see. आपको सोचना पड़ेगा एग्जामिनेशंस में, अगर आपने कॉन्सेप्ट पढ़ लिया, मैं चाहता तो 5 क्वेश्चंस कराता, नो 5 क्वेश्चन से दोस्तों सिर्फ 5 क्वेश्चंस या हर ऑप्शंस को एलिबरेट करूंगा 20 क्वेश्चन सॉल्व होंगे। लेकिन जब आपने 5 मैकेनिकल के सिविल के ऐसे कंसेप्ट पढ़ लिया तो I mean मुझे लग रहा है कि बहुत कुछ पढ़ लिया यार। तो गाइज मैं आप लोगों को रेगुलर पढ़ाता भी रहता हूं, तो आप लोग प्लीज प्रेजेंट रहा करें इस तरह के कॉन्सेप्ट सेशन में, और अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा। और इसका डिटेल्ड कॉन्सेप्ट का वर्जन मैं आपको बता दे रहा हूं, आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हैं अड्डा 247 के ऑफिशियल ऐप पे। प्लीज गाइस सेशंस को लाइक करके एग्जिट करिएगा, और आप लोग जरूर यार एक बार देख लीजिएगा सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के बैचेस में आप लोग फटाफट जा करके एनरोल कर दो। सिविल का 3.0 बैच देखो 16 तारीख से स्टार्ट हुआ है अभी अभी रिसेंटली, आप लोग वेट मत करो, फटाफट जाओ। 450 घंटे की टेक्निकल क्लासेस है, 130 आवर्स की नॉन टेक्निकल है, और रिकॉर्डेड वीडियो है, लेटेस्ट एग्जामिनेशन पैटर्न के वीकली प्रैक्टिस पेपर मिलेगा, डेली आपको डीपीपी मिलेगा। और आप सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों पता है कि ये बैच मार्केट की जो फीस है ना उससे हमने बहुत अफोर्डेबल कर दिया। व्यू ऑफर जा करके आप इस कोर्स को आ, टोटल में क्या इंडिपेंडेंट में क्या होता है, इतना कम से कम दे दिया जाए तो बाकियों की जरूरत नहीं पड़ेगी, बाकी पैरामीटर्स ऑटोमेटिक निकल जाएंगे। इसमें देखो कूपन कोड पूछेगा तो वाई टू जीरो वन पूछ लेना, वाई टू जीरो वन लगा देना दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूं।
Y two zero one अट्ठाईस सौ रुपये का मिलेगा। लेकिन एप्लीकेशन से जब आप ज्वाइन करोगे या वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में जब जाओगे डाइवर्ट होकर के वाई टू जीरो वन और कोड यूज करते हो मेरा और कॉइन के साथ, मैं ऐसे अड्डा में बहुत सारे कोड है, बट मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूँगा जब proper throughout the journey आपको पढ़ा रहा हूँ ना, प्रॉपर मेंटरशिप के लिए आप यही कोड यूज करना, क्योंकि आपको फ़ोन भी करेंगे, आपको और भी कोड मिलेगा। बट मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा, सिविल हो मैकेनिकल हो, मैं आप लोगों के लिए डेडिकेटेड मेहनत करता रहता हूँ ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आवर्स, तो प्रॉपर मेरी गाइडेंस में आने के लिए प्लीज़ कोड जरूर यूज़ करो Y two seven. Thank you, have a great day. Video अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। Bye bye, take care. Mechanical के लोग मैकेनिकल का टू पॉइंट जीरो बैच, सारे बैचेस के लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओगे ना, व्यू मोर करके आपको सब कुछ मिल जाएगा, डायरेक्ट आप ज्वाइन करोगे वहां पे।